नमस्कार मित्रों, हमारे सिर्फ knowledge चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हम आपको ले चलेंगे मशीन से थोड़ा हटकर भारत की योजनाओं की तरफ। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में दो चार महीने पहले एक योजना लॉन्च करी, जिसका नाम था आयुष्मान योजना। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत जिसे आयुष्मान भारत के नाम से जाना जाता है। और ये योजना, इस योजना में लगभग पचपन लाख लोग कवर किए गए, पचपन करोड़, सॉरी, पचपन करोड़ लोग कवर किए गए हैं और जिनका कि एक वर्ष में उन पूरी फैमिली को पाँच लाख तक का इलाज मुफ्त किया जाएगा सरकारी तरफ से। इसके लिए अस्पतालों का भी चयन हो चुका है और आयुष्मान मित्रों का भी चयन हो चुका है। आयुष्मान मित्र आपकी मदद करते हैं अस्पताल में पहुंचकर कि आपको इलाज में क्या करना है, कैसे करना है, आपकी मदद के लिए आयुष्मान मित्रों को भी रखा गया है। तो अब सबसे बड़ा प्रश्न है कि हमें ये कैसे पता चले कि हम इस योजना में के अंतर्गत आते हैं। तो इसे देखने के लिए ही हमने आज ये वीडियो बनाया है और इस वीडियो को आप ध्यान से देखें। तो हम शुरू से चलते हैं। सबसे पहले हम गूगल में चलकर आयुष्मान भारत लिखते हैं और ये आप देखिए Ayushman Bharat P M J A Y dot G O V dot in, इसे हम सर्च करते हैं। देखिए इस तरीके से खुल के आएगा। अच्छा, इसमें ये इसका एक निःशुल्क हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ है, इस पर थोड़ा गौर करें, one eight double zero one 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 five six five. इस पर आप कॉल करके कोई भी जानकारी, जैसे मान चलिए वीडियो के बाद भी अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो आप इस नंबर पे कॉल करके ट्वेंटी फोर आवर्स कोई भी जानकारी इससे ली जा सकती है और ये लोग आपकी मदद करेंगे। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब इसमें हम नीचे देखते हैं हॉस्पिटल एम्प्लॉयमेंट और Arogya Samvad newsletter, M I eligible. ये जो तीसरा ऑप्शन है एम आई एलिजिबल, तो इसको हम ओपन करते हैं। इसके बाद में इस तरीके से खुलेगा और इसमें सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर मांग रहा होगा, तो इसमें सबसे पहले हम अपना नंबर डालते हैं।
भाई भाई है तो मैं
ओ सॉरी सॉरी दूसरा नंबर डालते हैं।
पचानवे।
नंबर को ये डालने के बाद उसके बाद में हम इसमें कैप्चा जो दिया गया है नीचे, इस कैप्चा को भरते हैं। फोर। तो मित्रों इस पर एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी डालने के बाद ही हम अंदर मेन पेज पे पहुंच पाएंगे। कैप्चा भरने के बाद थोड़ा वेट करते हैं।
ये ओटीपी आ गई है, ओटीपी डालते हैं इसमें।
बयासी बयालीस।
उसके बाद में हम इसे सबमिट कर देते हैं। ठीक है, सबमिट करने के बाद ये हमारा जो मेन पेज है ये खुल जाता है। अब इसमें हमको क्या करना है, सबसे पहले हम अपना स्टेट चूज़ करते हैं कि हमारा स्टेट कौन सा है। स्टेट में जाके जैसे हमने डाल दिया यूपी, उसके बाद में कैटेगरी, इसमें कई तरीके से हम राशन कार्ड नंबर भी डाल सकते हैं, मोबाइल नंबर से कर सकते हैं, हैं और नेम से भी कर सकते हैं। हम नेम सेलेक्ट कर लेते हैं फ़िलहाल में। नेम के बाद में हम नाम यहाँ पे डालते हैं। जैसे मान के चलिए हमने किसी का नाम सर्च किया, नाम जैसे मैं लिखता हूँ नाम, उसके बाद में फादर्स नेम, इसमें आप मेल सेलेक्ट कर लें, वो जेंडर सेलेक्ट कर लें, रूरल विलेज का जो भी नाम हो आप वो गांव का नाम डाल दें। ये पता करने के लिए है कि आप इस योजना में एलिजिबल हैं या नहीं। डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद में अपना pin code, local pin code, ये सब डालने के बाद आप सर्च को दबाएं। देखिए उसके बाद में ये खुलेगा डिटेल, नीचे खुल गया है। ये नंबर एचएसडी नंबर दिया हुआ है और फैमिली डिटेल, फैमिली डिटेल पे देखिए सारा इनका खुल गया है, जो भी फैमिली में मेंबर हैं और पूरा। इससे पता चलता है अगर ऐसा कुछ नहीं आता है तो हम उसमें एलिजिबल नहीं है। अच्छा, अब इसके बाद ये प्रश्न ये उठता है कि आखिर ये इसका लाभ कैसे मिलेगा योजना का। तो जो लोग एलिजिबल हैं वो अपने जो नियर हॉस्पिटल है वहाँ की आशा या वहाँ की एएनएम से संपर्क कर सकते हैं। इन लोगों के पास एक लेटर आता है, वो लेटर वो उनका काम है हर जगह प्रोवाइड कराना, लेकिन कुछ लोग लापरवाही में ऐसा नहीं करते हैं, तो आप जानकारी कर लें। वो लेटर मिलने के बाद उस लेटर को आप जनसेवा केंद्र या सरकारी अस्पताल में जाकर जमा करके अपने अंगूठे का थंब इम्प्रेशन देकर आप वहाँ जब देकर आएंगे, अपने आधार कार्ड सारे सबमिट करेंगे और आपको एक गोल्डन कार्ड मिलेगा और उस कार्ड से आप पाँच लाख तक का इलाज एक साल में करा सकते हैं। एक, एक फैमिली के लिए योजना है। तो मित्रों, आपको ये सारी योजना मैंने समझाई, आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो आप लाइक करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.